पिछले 28 सालों से वाराणसी में भाजपा काबिज है। सबसे पहले आपसे बात करते हैं कि अगर वाराणसी की बात करें तो पिछले 28 साल में देखा गया कि निकाय चुनाव में, निकाय को लेकर, मेयर को लेकर भाजपा वहां मजबूती से डटी हुई। क्या इस बार आपको लगता है कि संघर्ष है लेकिन हाँ सफलता जरूर मिलेगी?
देखिए, काशी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का क्षेत्र है और सिर्फ काशी की बात नहीं, अगर आप चुनाव के पैमाने पर देखें तो पूरे देश में मोदी का नाम चुनाव के लिए एक बहुत आकर्षण का केंद्र होता है और सभी प्रत्याशी, खासतौर से सत्तारूढ़ भारतीय जनता पार्टी के सभी प्रत्याशी मोदी के नाम को जप करके मतदाताओं को आकर्षित करते हैं। तो जाहिरा तौर पर वाराणसी तो उनका संसदीय क्षेत्र है और वाराणसी के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वाराणसी के बदलाव के लिए बहुत सारे प्रयास किए हैं। जिस शहर में जाने के बाद आपको बहुत अजीब सा लगता था कि वो देश की इतनी बड़ी सांस्कृतिक राजधानी है, प्राचीन नगरी है, लेकिन इसके बावजूद वहाँ सुविधाएं नहीं थी।
हम्म सबसे प्राचीन नगरी,
और मोदी के प्रधानमंत्री बनने के बाद वहाँ विकास के नए रास्ते खुले और काशी की पूरी तस्वीर बदली। और अभी आप पर्यटन की बात कर रहे थे तो एक आंकड़े के अनुसार पूरे भारतवर्ष में सर्वाधिक पर्यटक अभी काशी में आए थे और सिर्फ विदेशी पर्यटक ही नहीं, भारत के विभिन्न राज्यों के लोगों का भी आना वहाँ हुआ।
काशी में आते हैं।
अभी आप वो तमिल संगमम की बात कर रहे थे या तेलुगु संगमम, जो भी शुरुआत हुई तो लोगों का आकर्षण रहा।
बिल्कुल
और आप खुद कह रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी पिछले इतने वर्षों से वहाँ चुनाव जीतती आ रही है, तो शहरी निकाय चुनावों में तो खासतौर से नगर निगमों में तो भाजपा का परचम लहराता ही रहा है। भारतीय जनता पार्टी जब विपक्ष में भी थी तब भी लोगों को उम्मीद थी कि भाजपा का एक उम्मीदवार जो होता वो विकास की दिशा में या शहर की समस्याओं को दूर करने में प्रयास करेगा।
ठीक है,
तो अभी इस बार भारतीय जनता पार्टी ने वहां अपने जो पिछली मेयर रही हैं उनको न देकर एक नए प्रत्याशी को बनाया है, तो नई संभावनाएं भी दी हैं।
ठीक,
हालांकि टक्कर तो जब तक नतीजे नहीं आ जाएं तब तक नहीं कहा जा
बिल्कुल, जब तक नतीजे नहीं आते तब।